Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो जैसा कि आप जानते हैं, aibe17 का जो admit card है वो वेबसाइट पे अपलोड कर दिया गया है। चूँकि वेबसाइट पे ये कल ही अपलोड कर दिया गया था, लेकिन वेबसाइट चल नहीं रही थी, इसी वजह से कल जो है admit card डाउनलोड नहीं हो पा रहा था। लेकिन आज जो है वेबसाइट सही चल रही है, वेबसाइट से जो admit card हैं वो डाउनलोड हो रहे हैं। इसके अलावा बीसीआई के द्वारा आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे जो admit card है उसका लिंक भेजा जा रहा है। उस लिंक पे डायरेक्ट क्लिक करके वहाँ से भी आप जो है अपना admit card डाउनलोड कर सकते हैं। तो admit card डाउनलोड होने लगा है। फ-, जो 5 फरवरी की तिथि निर्धारित की गई है, 5 फरवरी का जो, अ, परीक्षा की तिथि निर्धारित की गई है, उसी पर, उसी डेट पे, अ, जो है परीक्षा होगी। लेकिन इसी बीच बीसीआई ने बेयर एक्ट के बारे में एक नई नोटिफिकेशन निकाली है। तो उस नोटिफिकेशन को देखेंगे और जानेंगे कि इस बार aibe17 exam में बीसीआई ने किस तरह के, अ, बेयर एक्ट को allow किया है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार फिर से आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो या अप-, अपडेट मैं आपको दूं वो आप तक पहुंच सके। और साथ ही साथ आपके जो भी प्रश्न हैं, जो भी सवाल हैं, उसको कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। तो एक बार फिर से हम लोग देख लेते हैं उस नोटिफिकेशन को बीसीआई ने जो आज जारी किया है, जो कि जो बेयर एक्ट है उसके बारे में है। तो सबसे पहले हम उस नोटिफिकेशन को देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए admit card के संबंध में बीसीआई की ये notification. Dear aibe17 applicant, your admit card is live on the site and you can download it from there with user ID and password. यानी यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के आप जो है अपना admit card डाउनलोड कर सकते हैं। ये barcouncilofindia का ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ पे लिंक भी दिया गया है। इस लिंक पे डायरेक्ट क्लिक करके आप जो है यहाँ से भी आप अपना admit card डाउनलोड कर सकते हैं। उसके अलावा जो है आपके जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है वहाँ पे भी एक लिंक जाएगा, उस लिंक पे भी क्लिक करके आप जो है अपना admit card डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिखा गया है, देख लीजिए, wish you all the best for the upcoming exam schedule on fifth February. यानी 5 फरवरी को जो परीक्षा है वो कंफर्म हो गई है कि 5 ही फरवरी को होगी। अब हम देख लेते हैं बीसीआई के उस नोटिफिकेशन को जो कि बेयर एक्ट के संबंध में है। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, candidates will also be allowed to carry copies of bare acts and downloaded copies of, of acts without notes.
But if such copies are not available then copies of bare act without with short notes oblique list notes will be allowed on the basis of prayer by some candidates. यानी कि कुल मिला जुला कर कहना यही है कि अगर जो है आपके पास बेयर एक्ट की प्रतियां हैं, यानी कि फ़ोटो कॉपी है, वो भी अलाउड है विद शॉर्ट नोट्स वाला या विदाउट शॉर्ट नोट्स वाला। तो दोनों चीज़ें यहाँ पे लिखी गई है कि विदाउट शॉर्ट नोट्स वाला जो है अगर अवेलेबल नहीं है तो आप जो है विद शॉर्ट नोट्स में जो सबसे जिसमें लिस्ट नोट्स दी गई हो उसको जो है आप जो है उस बेयर एक्ट को ले जा सकते हैं। तो बेयर एक्ट की आप जो है फ़ोटो कॉपीज़ भी ले जा सकते हैं या नेट से डाउनलोडेज डाउनलोडेड कॉपीज़ जो है बेयर एक्ट की उसकी भी प्रिंट आउट निकाल करके आप ले जा सकते हैं। चूँकि आप अगर नेट से बेयर एक्ट निकालते हैं, बेयर एक्ट से डाउनलोड करते हैं, उसके बाद उसका प्रिंट आउट लेते हैं, तो ये प्रिंट आउट जो ले जाएंगे एग्ज़ाम हॉल में वो भी वैलिड है। इस नोटिफिकेशन से ये क्लियर कर दिया गया है। यानी कि आप जो है बेयर एक्ट की फ़ोटो फ़ोटो कॉपी करा लेते हैं या डाउनलोडेड कॉपीज़ की प्रिंट आउट ले लेते हैं, वो भी जो है एग्ज़ाम हॉल में मान्य है। यहाँ पे इस नोटिफिकेशन से इस बात को क्लियर कर दिया गया है। लेकिन सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है कि विदाउट नोट्स वाली आपको जो है ले जानी है, लेकिन अगर विदाउट नोट्स वाली अवेलेबल नहीं है तो लिस्ट नोट्स वाली जो है आपको बेयर एक्ट ले आने की अनुमति दी गई है। तो इस तरीके से एक तरह से कहा जाए कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स जिनके पास बेयर एक्ट नहीं था, जो नहीं खरीद पाए थे, वो दूसरे की जो बेयर एक्ट है उसकी फ़ोटो कॉपीज़ भी करा सकते हैं, उसको भी ले जाकर अपनी परीक्षा दे सकते हैं, या अगर नेट पे अवेलेबल है तो वहाँ से उसको डाउनलोड करके उसकी प्रिंट आउट भी ले सकते हैं और उसको भी एग्ज़ाम हॉल में लेके जा सकते हैं। तो इस तरीके से बेयर एक्ट वाली जो बहुत बड़ी समस्या थी उस समस्या को काफ़ी हद तक बीसीआई के इस नोटिफिकेशन से कम हो गई है। तो बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी थे, एप्लीकांट थे, आवेदक थे जिनके पास बेयर एक्ट नहीं थी और बार बार यही प्रश्न कर रहे थे कि क्या मैं बेयर एक्ट की फ़ोटो कॉपीज़ ले जा सकता हूँ। तो यहाँ पे इस नोटिफिकेशन से ये कंफर्म हो गया है, ये साफ़ हो गया है कि आप जो है बेयर एक्ट की फ़ोटो कॉपी भी ले जा सकते हैं, आप जो है आपको जो है इससे परीक्षा हॉल में रोका नहीं जाएगा। तो बेयर एक्ट की विदाउट फ़ोटो कॉपीज़, विदाउट जो नोट्स वाली जो है उसकी कॉपीज़ ले जा सकते हैं, या डाउनलोडेड जो बेयर एक्ट है विदाउट नोट्स वाली उसको ले जा सकते हैं। अगर ये अवेलेबल नहीं है तो लिस्ट नोट्स वाली जो है आप जो है डाउनलोडेड कॉपीज़ ले आ सकते हैं या बेयर एक्ट की फ़ोटो कॉपीज़ ले जा सकते हैं। तो इस नोटिफिकेशन से ये कंफर्म हो गया है।
इसके अलावा AIBE exam से संबंधित जो भी आपकी समस्या है, प्रॉब्लम्स है, उसको कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए, चैनल को अधिक से अधिक शेयर करिए, ताकि जो लोग इस फील्ड से जुड़े हुए हैं, विधि के क्षेत्र में जाना चाहते हैं, जो एलएलबी के स्टूडेंट्स हैं, जो अभी रिसेंटली जिनका रजिस्ट्रेशन हुआ है, उन तक ये चैनल पहुंच सके और इससे वो फ़ायदा उठा सकें। तो aibe17 का admit card आ गया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि aibe17 exam के समय आपको क्या-क्या लेके जाना है एग्ज़ाम हॉल में, कौन-कौन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।